Modi surname case में congress नेता और पूर्व सांसद राहुल गांधी को बड़ा झटका लगा है। गुजरात हाई कोर्ट ने राहुल गांधी की याचिका को खारिज कर दिया। अब अपील खारिज होने की वजह से राहुल गांधी की 2 साल की सज़ा बरकरार रहेगी। राहुल गांधी ने हाई कोर्ट में सूरत कोर्ट के उस फैसले को चुनौती दी थी जिसमें उन्हें 2 साल की सज़ा सुनाई गई थी। गुजरात हाई कोर्ट ने कहा कि राहुल गांधी के खिलाफ कम से कम 10 केस पेंडिंग है। इस केस के दायर होने के बाद भी दूसरे केस उनके खिलाफ दायर हुए हैं। एक केस वीर सावरकर के पोते की ओर से दाखिल किया गया और इस तरह ही और भी केस हैं। गुजरात हाई कोर्ट ने यह भी कहा कि ऐसे में दोषी ठहराए जाने का फैसला उनके साथ नाइंसाफी नहीं कहा जा सकता। उन्हें दोषी ठहराए जाने का फैसला बिल्कुल सही है। हमें निचली अदालत के आदेश में दखल देने का कोई औचित्य नजर नहीं आता। अब राहुल गांधी के पास विकल्प सिर्फ Supreme Court जाने का है। बता दें कि राहुल गांधी की याचिका खारिज होने के बाद congress मुख्यालय में उनके समर्थन में नारेबाजी होती नजर आई। इस बीच यूपी के डिप्टी सीएम केशव मौर्य ने राहुल को लेकर ट्वीट किया, मानहानि मामले में गुजरात हाई कोर्ट से राहुल गांधी की याचिका खारिज। राहुल गांधी और अरविंद केजरीवाल की राजनीति ही दूसरों की मानहानि पर टिकी है। हो सकता है कि ताजा फैसले से दोनों सबक लें। और अपने अगले ट्वीट में उन्होंने लिखा कि मोहब्बत की दुकान की आड़ में राहुल गांधी दरअसल मानहानि की दुकान चलाते रहे।